हेलो फ्रेंज एन वेलकम बेक तू मैं चैनल पटकाई एन एक्स्प्लोर तो आज मैं आप लोग को एक ऐसा मंदिर लेके जाने वाला हूँ जो कि बहुत ही पुडाना है तो वो मंदिर के बारे में मैं वहाँ पहुचने के बाद ही आप लोग को अच्छे से बताऊंगा तो लेट्स को अच्छे सो जागुन तैंथ माइल में है यह मंदिर यह शिव मंदिर है काफी उचा टीला बोलते हैं मतलब उचाई में है उतना भी नहीं अच्छागासा उचाई में है मतलब बहुत उचाई में नहीं सो यहां 10 माइल का जो क्रेशन मिल है उसे क्रॉस करके जाना परता है यहां से रस्ता है काफी कुपिया रस्ता और यहां भाहर से भी बहुत लोग आती ही रहते है तो मंदिर वो एकदम उचाई में है जगा आप देखें काफी सुन्दर है चाम T यहां से यहां से जाना पडेगा मंदिर ऊपढ है लेकिन उससे पहले मैं आपको पुड़ा लोकेशन यहां से रिखाता हूं काफी सुंधर है friends और यह बहुत ही पुड़ाना मंदिर है मैं बच्पन से ही आ रहा हूं यहां मंदिर लेकिन आज मैं after यूज गैप मतलब मैं साइद 10 या 12 साल के बाद यह मंदिर आ रहा हूं लेकिन बच्पन में बहुत आता था यह मंदिर और यह तेंट माईल में है और फ्रेंज यहां बाहर से भी लोग आते हैं और इस मंदिर को बहुत मानते हैं ठीक है फ्रेंज तो चलिए मेरे साथ लिखे जाते हैं इस तरफ से मंदिर में चलिए कि यह पूरा ना गंपति मंदिर है फ्रेंज एकलिया मंदिर पहले यही था और भी नया से वहां बनाया जा रहा है और एक बार यह कॉंस्ट्रक्शन पूरा होने के बाद यह मुर्ति यह नय मंदिर में मतलब आपका रख दिया जाएगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि यह उरा बार विरैंज चैन झारा है प्रेंट्स में एक चीज़ दिखाता हूं यहां पर आप सीडी देख सकते हैं यह सीडी पुडाने मंदिर जाने का रास्ता है यहां मैं सुना था कि यहां टोटल 206 स्टेर्स है मैं गिना तो नहीं लेकिन सुनने में मुझे यही आया था कि यहां 206 स्टेर्स है अभी यह यूस नहीं होता है चली अभी व्यू देखते हैं चली अभी मंदिर के और जाते हैं फ्रेंस फाइनली पहुच गया है मंदिर सो अंदर देख सकते हैं आप लोग एक सिवलिंग है और वहां घंटा भी है तो एक प्रणाम कर लेते हैं जय भुले नात प्रेंस अभी आपने मंदिर के लेते हैं तो देखी लिया तो अभी मैं जिस स्टेर्स में ख़़ा हूं यह एक प्रेंस पुराना मंदिर पुराना शिब मंदिर यहीं पर था आईए मैं दिखा था तो यह स्टेर्स जो मैंने स्टार्ट में बोला तो पुराना मंदिर तो पहले स्क्रिजमा दे रिये था एक चली मैं बच्वन में जब आता था तो मैं इस मंदिर पर आता था तो इस मंदिर के जो आप शिबलिंग देख सकते उसके पीच्छा बहुत भड़ा विशाल पेड जो कि गिर गया तो कुछ कारण से वह पैड गीर जाने के बाद वह मंदिर को शिफ्ट कर दिया गया इस तरफ प्रपरली बना के वहां शिफ्ट कर दिया तो हम लोग का मंदिर है तो फ्रेंस अभी सिब जी का दर्शन भी हो गया मैंने आप लोगको दिखा भी दिया यह आई यह मंदिर तो आप लोग को अगर मौका मिले तो आई यह मंदिर यह बहुत लोग मानते हैं मैं मानता हूं ऐसे बहुत लोग है जो मानते हैं तो आई यह मंदनत मांगने से ज़रूर पूरा होता है तो अगर मौका मिले तो ज़रूर आई तो फ्रेंस आज को मेरा ब्लो झाल झाल झाल, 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 झाल